शर्वे भवंत सुखिनहा, शर्वे संत निरामया, शर्वे भद्राणी पस्षिंतु मा काश्जित्युकु भाग भवेत। महान सुतंता सेनानी पंडित गोविन बलापंत के नाम से विख्यात यह गोविन बलापंत करसी एवं प्रद्योगिक विश्विद्याले पंत नगर का उदभव सन 1960 में हुआ। अपने उदभवकाल से ही यह विश्विद्याले, सिक्षा, सोद एवं प्रसार के छेतर में उच्चतम मुकाम हासिल किया है। कहते हैं किसी संस्था को आगे ले जाने में निर्भर करती है, वहां की कारपणाली और इस से भी ज़्यादा निर्भर रहता है संस्था के नेतृत्त पर। विश्विद्याले को लगभग पांच दसक पूरे हो चुके हैं। इन 55 वर्सों में अब तक 21 सिक्षाबिदों वा प्रसासनिक लोगों का नेतृत्त प्राप्त हो चुका है। पंतनगर विश्विद्याले अपनी इस लंबी यात्रा में जहां उच्तम उचाईयों तक पहुँचा वहीं कुछ वर्सों से एक कुसल इस्थाई नेतृत ना मिल सकने के कारण इसकी ख्यात इवं कारपणाली में भी आसर पड़ा। परंत अब देर आए दुरुस्ताई की उक्ती का संचार पुनह दिख रहा है। मनसा जाहिर की। दूसरे दिन पुनह आवकास होते हुए सुबह फार्म का दौरा करने के बाद पत्रकारों से वारता कर अपनी मनसा प्रकट की। सबसे पहले तो हम आप सब का स्वागत करते हैं क्योंकि हम आपको अपने परिवार का सदश्य मानते हैं। आज जो सबसे बड़ी समश्या यह नहीं है कि तकनालजी है कि नहीं है। समश्या यह है कि तकनालजी का हस्तांतरण हो रहा है कि नहीं। तकनालजी का सदुपयोग हो रहा है कि नहीं। और सदुपयोग या दुरुपयोग होने के बाद जो फीड़ वैक है वो कंसर्ण क्वाटर में पहुच रहा है कि नहीं। इसके लिए आप से बढ़ियां कोई माध्यम नहीं है। इस बीच पत्रकारों के सवाल का जबाद देते हुए उन्होंने कहा किसान को जो पैदा करता है अगर दो पैसा उसके पाकिट में नहीं जाएगा तो वो लागत नहीं लगाएगा और रागत नहीं लगाएगा तो टेकनालजी नहीं जाएगी उत पादकता नहीं बढ़ेग तो आपका रूल जो है विश्विद्याले के सिक्षकों से विश्विद्याले के जो टेकनालजी बनाने वाले हैं हस्तानती उससे आपका रूल बहुत ज़्यादा है क्योंकि आप असली जिस काम के लिए हम हैं उसको आप आगी ले जाते हैं कार्याले जाने से पूर्व पंडित पंथ जी एवं गांधी जी की मूर्ती के पास जाकर आसिरवाद लिया तथा कार्यालों का भ्रह्मन कर विश्विद्याले के गांधी सभागार में उपस्थित जन समूह को अपने संबोधन में कहा कि आज सुभा सुभा मैं जब निकला तो सबसे पहले मेरा ध्यान पंडित गोवन पंथ जी की प्रतिमा पर पड़ा यहां आने के पहले सबसे पहले मैंने पुष पांजली दी मैंने उनसे पूछा आपकी मुझसे क्या अपच्छाएं मुझे आदेशित किया गया कि जिस आधर्षों की अनुपूर्ति के लिए इस विश्विद्याले के अस्थापना की गई है उसके अनुपालन के लिए आप निमित्र मात्र हो प्रभू को अश्मरण कर उसकारे में लगो मेरा असिरवाद आपके शाहत है डाक्टर मंगला राय सारा सरे यहां के छात्र करमचारी अध्यापक एम अधिकारियों को देते हुए कहा आप लोगों के अथक प्रयास से देश में जो है भंडार भरे हैं कौन कहता है आपने काम नहीं किया है कौन कहता है क्रिसी बैग्यानिकों ने काम किया है और जो पूछता है उसको जबाब दीजिए कि दस बरस पहले बासमती का 400 करोड का एक्सपोर्ट करते थे आप इस बरस 2014-15 में आपने 49,300 करोड का एक्सपोर्ट किया है आपका जबाब होना चाहिए कि इतनी बड़ी आबादी बिश्व की 17% आबादी मातर 4.2% पानी मातर 2.3% जमीन बिश्व में पर यूनिट जो प्रेशर है पाँच गुना ज़ादा हिंदुस्तान में और इंडो गंगेटी के लूवियम में तो और ज़ादा उसके बावजूद आपने 47,000 करोड का राइस एक्सपोर्ट किया है राइस 2014-15 बिस्विद्याले से सेवा निबरित अधिकारियों को सम्मानित करते हुए उनकी मनसा के अनरोब डाक्टर राइ ने कहा पास से यह बिस्विद्याले उतकरष्ट है यह मान लीजिए मुझे आप में पूरा आस्था है आप में पूरा प्रबल विश्वास है और उसी आसा और आस्था और आपके भरोसे मैंने तिवारी जी को यह कहा है क्योंकि हमारे सबसे बुजुर्ग हैं कि आप मान लीजिए कि इसी छड़ से यह भी सुविद्याले देश का सिरसस्त भी सुविद्याले है कुलपत डाक्टर मंगला राय ने गांधी हाल में उम्रे जन सैलाब में अधिकारियों विद्यार्थियों यह करमचारियों को सालिंता से अपनी बात कहने की सलाह दी जीवन में अगर सफल होना चाहते हो आप विसेश रूप से छात्रों से कह रहा हूं तो आप मृदुवासी रहना आप सबके पति नम्रता का बेवहार करना सबके पति बिनम्र रहना पर बज्राद अपी कठोराणी के मंत्र को कभी मत भूलना बज्र के समान प्रहार करने की आपकी समर्थ होनी ही चाहिए उन्होंने मनसा वाचा कर्मना की एक रूपता पर बल दिया कुलपती का पहला गुण क्या होना चाहिए पहला गुण होना चाहिए मनस सेकम बचस सेकम करमडश सेकम महात्मना मेरे मन बचन और कर्म में एक रूपता होनी चाहिए तो तिवारी जी इसी छड़ से मेरे मन कर्म और बचन में एक रूपता रहेगी अगर एक रूपता न रहे किसी भाई बहन को दिखे तो मेरा कान पकड़ ले मैं कान पकड़वाने को तयार रहूँगा और मैं चाहूँगा कि ये एक रूपता बनी रहे आत्म दीपो भो का बोध कराते हुए कुलपत डाक्टर राय ने कहा उनके पांच जो सिस्य से जब बुद्धा मरने को हुए मरन सया पर थे तो बड़े चिंतित हो गए सिद्ध उन्होंने कहा प्रभू अब तो आप मरने जा रहे हों अब मैं क्या करूँ उन्होंने कहा आत्म दीपो भो आज से इस बिस्विद्यालय का हर चात्र हर चात्र हर अधिकारी हर करमचारी मेरा हर भाई मेरा हर बहन आत्म दीप है बी लैंप पोस्ट मैंने पहला नीतिगत निर्णे लिया है कि तो हम फांडेशन डे लेक्चर ही नहीं करेंगे हम फांडेशन डे वीक करेंगे फाउंडेशन डे के दिन लेक्चर होगा तदो परांत अकेडमिक काउंसिल और बोर्डा मैनेजमेंट की मीटिंग उस दिन होगी बच्चों की डिग्री की संसुती उसी दिन ली जाएगी दूसरे दिन कन्वुकेशन होगा और ये नीतिगत निर्णे सदा लागू रहेगा अपने साथ साथ सभी की उत्तरदाइत को अर्तालिस घंटे कारे प्रडाली बनाने पर जोड़ दिया 24 घंटे को 48 घंटे बनाना मैं जानता हूँ और आप में से कोई नवजवान नहीं होगा जो मेरे से ज़्यादा काम कर सके अगर कोई प्रतियस परधा में उतरना चाहता है तो उसका स्वागत है विस्विद्याले को मा का दर्जा देते हुए कुरीतियों को चले जाले की सलाह दी कि मेरे लिए मंदिर है और इसने मेरे को धारण किया है तो ये मेरा माव है माँ है और अगर मेरी माँ है ये तो मैं उन समस्त आशुरी प्रभृतियों को मैं उन समस्त बुराईयों को मैं उन समस्त कुद्रिश्टियों को चेतावनी देता हूँ किस भी स्विद्याले पर वो कुद्रिश्टि न डालें वो यहां से चले जाएं ये उनकी भलाई में है अगर उसके बाद भी कोई दुस्साहस करता है तो मैं उसे संघर्ष के लिए मंत्रित करता हूँ जितना जल्दी कोई बुराई जितनी कुरीती जितनी जल्दी आ जाए उतना अच्छा है सफाई के लिए क्योंकि मैं विश्वास करता हूँ सुजलाम सुफलाम मलैसी इतलाम में अगर सुजल नहीं होगा सुफल नहीं होगा बायव प्रदूसित रहेगी बातावन प्रदूसित रहेगा तो यहां से विद्या का स्रिजन कैसे होगा ग्यान का स्रिजन कैसे होगा इसलिए मैं सपत पुर्तवक उनसे बिनम्र निवेदन करता हूँ कि ये छोड़के चले जाएं नहीं तो संघर्स के लिए तयार है उन्होंने बिस्वास दिलाया कि इस बिस्वित द्याले का खोया वजूद वह वापस लोटाएंगे इसमें सभी की भागेदारी होगी हम ग्यान अर्जन करेंगे उसकी नीव मजबूत करेंगे ताकि उस ग्यान अर्जन के सहारे से बिस्व प्रतियस परधाद जीच सके हमें अपने को जीतना है अपने को जीत लेंगे तो सब जीत जाए और हमें पूरे मनोयोग से सिर्फ और सिर्फ पंथ नगर के उन्नेयन और विकास का मार्ग प्रसस्त करना है इसके माध्यम से प्रदेश का देश का मान बढ़ाना है कुलपद नाक्टर राय में जोस कुसल नेतत बैज्यानिक द्रस्टि एवं सकार आत्मक सोच प्रथम दिन से ही दिखाई दिया हम आपको विश्वास दिलाते हैं आपके सुख में आप बुलाओगे तो आजाओंगा दुख में आप मुझे अपने साथ पाओगे ये मेरा वादा है आपसे विश्ष्ष्त्री बनने के लिए भाव प्रकट करने की सलाह दी अब यह महसूस हो चुका है कि सच मुझे हम प्रथम स्रीडी में पहुंच चुके हैं अब यह निश्चित है कि इस विश्विद्याले का गौरव वापस आ चुका है चरैवेद चरैवेद चलते रहो चलते हुआ हुआ है